भारतीय कुश्ती संघ के पूर्व अध्यक्ष और सांसद बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ प्रदर्शन में शामिल रेसलर्स साक्षी मलिक, बजरंग पुनिया और विनेश फोगाट अपनी नौकरी पर लौट गए हैं। तीनों रेलवे में नौकरी करते हैं। रेलवे पब्लिक रिलेशन की डायरेक्टर जनरल योगेश बवेजा ने इसकी पुष्टि की है। नौकरी पर लौटने की बात पर अफवाहों का बाजार गर्म हो गया। जोरों की अफवाह उड़ी कि इन लोगों ने आंदोलन से अपने आप को अलग कर लिया, लेकिन साक्षी मलिक ने ट्वीट करके इस तरह की खबरों का खंडन किया है। उन्होंने इंसाफ मिलने तक हमारी लड़ाई जारी रहेगी, ये बातें कही। बजरंग पूनिया ने भी कहा, एफआईआर वापस लेने वाली बात झूठी है, हमारी लड़ाई जारी रहेगी। तो राजधानी पटना में 12 जून को विपक्षी एकता को लेकर होने वाली बैठक एक बार फिर से टल गई है। आपको बताएं कि बैठक की तारीख को आगे बढ़ा दिया गया है। इस बात की पुष्टि करते हुए खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि 12 जून को बैठक नहीं होगी, आगे की तारीख अभी तय नहीं हुई है। लोगों ने कहा कि कांग्रेस के हेड नहीं आ रहे हैं, इसलिए तारीख को बढ़ाई गई है। मैंने कांग्रेस को कहा कि वह तय कर ले कि कब तक वह लोग आएंगे, तो बैठकर तय कर लिया जाएगा कि बैठक कब होगी और कहां होगी। मेरी इच्छा थी कि इसी महीने में बैठक हो, लेकिन अब देखते हैं कब तक बैठक हो पाती है। बता दें कि तीसरी बार में विपक्षी एकता की बैठक स्थगित हुई है। तो अब देखने वाली होगी कि एक बार फिर से जो 12 जून को ये बैठक टल गई है विपक्षी एकता को लेकर, तो आगे कब इसकी जो तारीख है वो निर्धारित की जाती है विपक्षी एकता की बैठक की। जनता दरबार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राज्य के अलग अलग जिलों से आए तिहत्तर फरियादों की समस्याओं को सुना। वहीं संबंधित विभागों के अधिकारियों को समाधान के लिए समुचित कार्रवाई के निर्देश दिए। जनता दरबार में आई गया की एक महिला ने अपनी बेटी के ऊपर हुए अत्याचारों की गुहार लेकर पहुंची। महिला ने सीएम से कहा, दबंगों ने ज्यादती की है, बेटी को उठाकर ले गए और उसके साथ गलत काम किया। महिला ने कहा कि थाने में केस किए, लेकिन वे लोग पैसे की बदौलत पुलिस को जेब में रखते हैं। टेकारी थाने के पुलिस दो लाख रुपए लेकर कोई कार्रवाई नहीं कर रही। इसके बाद मुख्यमंत्री ने इस शिकायत पर गंभीरता से बात करते हुए डीजीपी को फोन लगाया और कहा कि पुलिस क्यों नहीं कार्रवाई कर रही, अभियुक्तों को क्यों नहीं गिरफ्तार किया जा रहा है, इस मामले पर तत्काल एक्शन लीजिए और काम कीजिए। और अब बात झारखंड की, तो आपको बताएं कि स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने विधायक सरयू राय के खिलाफ चाईबासा में एमपी एमएलए कोर्ट में 10-10 करोड़ रुपए की मानहानि के दो केस दर्ज कराए हैं। बन्ना गुप्ता ने अधिवक्ता प्रकाश झा के माध्यम से सरयू राय को धारा चार सौ निन्यानवे बाई पाँच सौ के तहत दोबारा 10 करोड़ की मानहानि का नोटिस भेजा है। दरअसल 17 मई को सोशल मीडिया पर सरयू राय ने आरोप लगाया था, स्वास्थ्य विभाग की स्थापना समिति में एक महिला चिकित्सक की पदस्थापना की संचिका सीएम के पास मंजूरी के लिए भेजी गई है।
उस फाइल को मंत्री बन्ना गुप्ता ढाई महीने तक क्यों दबाकर बैठे थे? इसमें नियम का उल्लंघन हो रहा है। साथ ही सरयू राय ने सोशल मीडिया के जरिए मंत्री के दुबई और हैदराबाद से आने को लेकर सीएम से सवाल पूछने की बात कही थी और साथ ही विधायक सरयू राय को इस मामले में मंत्री बन्ना गुप्ता ने माफी मांगने कही है और वो भी सार्वजनिक तौर पर माफी मांगने को कहा है। और अब बात ईडी की छापेमारी की। जेडीयू एमएलसी राधाचरण शाह और उनके पार्टनर अशोक प्रसाद के 24 अधिक ठिकानों पर ईडी की रेड पड़ी है। राधाचरण के भोजपुर में बाबू बाजार स्थित आवास और पटना के सरकारी आवास पर ईडी की टीम के साथ सीआरपीएफ के जवान मौजूद रहे। ब्रॉडसन और आदित्य नाम के दो कंपनियों और इससे जुड़े लोगों के ठिकानों पर बिहार, झारखंड और ओडिशा में ईडी की छापेमारी चली। इसमें ब्रॉडसन के सुभाष यादव, एमएलसी राधाचरण सहित कई लोगों के नाम शामिल हैं। इसी साल फरवरी में भी पटना से लेकर दिल्ली तक के कई ठिकानों पर छापेमारी हुई थी। इस दौरान 200 करोड़ से अधिक की गड़बड़ी का आयकर विभाग ने खुलासा किया था। राधा चरण सेठ लंबे समय से बालू सिंडिकेट से जुड़े हैं, तो लगातार बिहार में भी ईडी का शिकंजा कसता जा रहा है। तो ये थी आज की पांच सबसे बड़ी खबर। फिर होगी मुलाकात पांच बड़ी खबरों के साथ। आगे के अपडेट्स के लिए आप kashish news के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए ताकि हर खबर से जुड़ी अपडेट आप तक आसानी से पहुंच सके। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।